योगी आदित्यनाथ सरकार से इस्तीफा देने वाले तीनों नेता स्वामी प्रसाद मौर्य, दारा सिंह चौहान और धर्म सिंह सैनी लगातार जब से वोटिंग शुरू हुई है तब से पीछे चल रहे हैं। इन सभी ने योगी आदित्यनाथ सरकार से इस्तीफा देकर के समाजवादी पार्टी ज्वाइन करी थी और अलग-अलग ढंग से दावे किए थे कि उत्तर प्रदेश में ये लोग मिल करके भारतीय जनता पार्टी को हरा देंगे और तगड़ा नुकसान पहुंचाएंगे। खास करके स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस तरीके से कहा था जैसे लग रहा था कि आधी भारतीय जनता पार्टी तोड़ करके वो अपने साथ लेकर के आए हैं। लेकिन हमने भी इस पूरे चुनाव काल के दौरान इस बात को लेकर के स्पष्ट किया कि ये तीनों नेता या जितने भी नेता भारतीय जनता पार्टी छोड़ करके सपा में आए हैं वो अपनी उनकी ताकत आज की तारीख में कुछ नहीं है, क्योंकि वो जब चुनाव जीते थे दो हज़ार सत्रह में तो अपने दम पर वोट नहीं लेकर के आए थे, बल्कि वो भारतीय जनता पार्टी का वोट था। और बाकी विपक्षी पार्टियों के नेताओं की तरह अगर दो हज़ार सत्रह में वो विपक्ष के तौर पर चुनाव लड़ते तो हारना उनका तय था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में होने का फायदा मिला, चुनाव जीते और चुनाव जीतने के साथ बाकायदा मंत्री बनाए गए। लेकिन जैसे जैसे चुनाव अगला नजदीक आया यानी बाईस वाला, उन्होंने पाला बदला और आज जो फिलहाल में रुझान देखने को मिल रहे हैं उनसे ये चीज साबित हो गई कि उन्होंने कम से कम अपने भाषणों रैलियों के जरिए सपा को अंधेरे में रख, रहना रखे रहने का सोचा, जनता को अंधेरे में रखा। और मुझे ऐसा लगता है कि समाजवादी पार्टी को उन लोगों ने अंधेरे में रखा नहीं, बल्कि समाजवादी पार्टी पूरे चुनाव के कैंपेन के दौरान एक गफलत में रहना पसंद कर रही थी, वो अंधेरे में रहना चुन रही थी अपने लिए, क्योंकि उसके अलावा समाजवादी पार्टी के पास कोई ऐसा उपाय नहीं था जहां पर पावर को डिसेंट्रलाइज किया जाए और सिर्फ अखिलेश यादव ही ना पार्टी में सारे फैसले या सारे समीकरण अखिलेश यादव के हिसाब से ना तय हो, बल्कि इलाके के हिसाब से तय हो। उस तरीके की अगर रणनीति पर सपा काम करती तो हो सकता था प्रदर्शन बेहतर होता, लेकिन फिर अखिलेश यादव के हाथों से उतनी ताकत नहीं रह जाती पार्टी में, और जिसकी वजह से सपा अपने आप को एक अंधेरे में रखना चुन रही थी कि भैया अपने दिमाग में हम एक तरीके से हवाई किला बनाते रहें कि उत्तर प्रदेश में जो है हम जीत रहे हैं पूरी तरीके से। आइए जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में इन बड़े चेहराओं चेहरों के साथ मतदाताओं ने क्या किया है और अलग-अलग पार्टियों का क्या कुछ समीकरण चल रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। पूरे उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है, टीवी के सामने आप बैठे होंगे, आप जान ही रहे होंगे, सुबह से ही रुझान आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है, सपा पीछे चल रही है, बसपा और कांग्रेस बहुत पीछे चल रही है। लेकिन कुछ नेता हैं जिनको लेकर के पार्टियों ने चुनाव के दौरान भ्रम की स्थिति बनाई, लेकिन मतदाताओं ने उनको साफ तौर पर इनकार किया। उनमें से सबसे बड़े नामों की अगर बात करें तो योगी सरकार से इस्तीफा देकर के सपा में शामिल हुए तीनों नेता जो मंत्री भी थे, स्वामी प्रसाद मौर्य, दारा सिंह चौहान और धर्म सिंह सैनी, तीनों लोग लगातार पीछे चल रहे हैं। और एक तरीके से जनता ने अपने जनादेश से बता दिया है कि जो फिलहाल के नंबर्स हैं उसके मुताबिक उत्तर प्रदेश की जनता उनको कतई स्वीकार करने के मूड में नहीं है। इसके अलावा एक और नेता है जो चुनाव तो नहीं लड़ रहे हैं, लेकिन मतदाताओं ने अपने तरीके से जवाब उनको भी दिया है। उनका नाम है राकेश टिकैत। किसान आंदोलन से उनको प्रसिद्धि मिली थी, उसके बाद लगातार वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कैंपेनिंग कर रहे थे। हालांकि हर बार कहते थे कि वो किसी पार्टी के लिए काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन कर जरूर रहे थे पार्टी के लिए कैंपेनिंग।
और जब भारतीय जनता पार्टी को वोट की गिनती होने लगी और उसमें बताया जाने लगा कि वो आगे है, ऐसे समय में राकेश टिकैत का बयान आया है कि लड़ाई तब होती है जब चोर बेईमान हो जाते हैं। यहां तो चोरी भी करते हैं श्रीमान जी और गुंडे भी हैं। उन्होंने कहा आगे कि इनसे जनता नाराज है और कह रही है कि इनकी पार्टी इस बार नहीं जीतेगी। और एक बार फिर से राकेश टिकैत ने वही बहुत पुराना राग अलापना शुरू किया है कि जनता ने वोट नहीं दिया है, ये जनता का वोट नहीं है, ये मशीन का वोट है, देश में चुनाव बैलेट से होना चाहिए। मुझे लगता है यही आलम रहा और इसी तरीके से चुनाव हारते रहे तो कल परसों तक राकेश टिकैत ये भी कहने आ जाएंगे कि गैस की वजह से कई बार आग लगने की संभावनाएं होती हैं और गैस इस देश की प्राकृतिक उत्पत्ति नहीं है, इसलिए देश की जनता को जो है उस पर खाना वाना नहीं बनाना चाहिए, उपले पर ही जाकर खाना बनाए, चाहे किसी का दम घुट करके कोई जान चली जाए। राकेश टिकैत जैसे नेता अतार्किक बातें करके जनता को गुमराह करने की पूरी कोशिश करते हैं और ये हमने इस पूरे चुनाव के दौरान देखा। यहां तक कि समाजवादी पार्टी के लोगों ने बनारस में बीते दिनों में जो कुछ किया, उसके बाद जिस तरीके से हंगामा काटा गया, उसमें अगर पुलिस के इंटेलिजेंस की माने तो वहां के और लोकल पत्रकारों की माने तो एक तरीके से दंगा करने की पूरी तैयारी थी और अगर सही समय पर चीजों को नियंत्रित नहीं किया गया होता तो वोट काउंटिंग से पहले बनारस में तगड़ा बवाल हुआ होता। और इन तमाम चीजों के लिए कहीं ना कहीं राकेश टिकैत जैसे नेताओं का बयान, ओम प्रकाश जैसे, ओम प्रकाश राजभर जैसे नेताओं का बयान, स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे नेताओं का बयान और अखिलेश यादव जैसे नेताओं का मार्गदर्शन जिम्मेदार है, जो अपने कार्यकर्ताओं को सच नहीं बताते हैं और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वहां पर हवाई दावे करते हैं और उसके आधार पर कहते हैं आगे तुम लोग हवाई किला बना दो। यही इस पूरे चुनाव की कहानी रही है, जहां पर समाजवादी पार्टी ने रैलियां की और एक बार फिर से मुझे लगता है कि अखिलेश यादव जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आएंगे तो यही कहेंगे, भाई रैली में भीड़ तो बहुत आ रही थी लेकिन वोट डालने पता नहीं कहां भीड़ चली गई। तो अखिलेश यादव को पता करना चाहिए कि रैलियों में बराबर संख्या में भीड़ तो आ जाती है लेकिन उनके पास वोट नहीं काउंट हो पाते हैं। देखने वाली बात होगी कि अखिलेश यादव इस चीज को कैसे समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ सत्रह दोनों बार अखिलेश यादव के साथ यही हुआ है। इसके अलावा कुछ और नामों की बात कर लेते हैं, जहां पर कैराना से नाहिद हसन, जिनको लेकर के बड़ा विवाद रहा और समाजवादी पार्टी नाहिद हसन को लेकर के एक तरीके से डिफेंसिव नजर आई। नाहिद हसन जेल गए, लेकिन अब जो रुझान आ रहे हैं उसके मुताबिक नाहिद हसन चुनाव जीत रहे हैं और कम कमोबेश इस सीट पर अनुमान भी यही किया गया था। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के केशव प्रसाद मौर्य जो उप मुख्यमंत्री हैं और समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी हैं गठबंधन से, पल्लवी पटेल, उनके बीच कांटे की लड़ाई है। दोनों दो चार सौ वोट से दो चार सौ वोट से आगे पीछे हो रहे हैं। इसके अलावा मैनपुरी में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी करहल सीट से अखिलेश यादव दस हजार वोटों से आगे हैं। मल्हानी सीट से बाहुबली धनंजय सिंह, जो पहले भाजपा से लड़ने वाले थे फिर निर्दलीय लड़ने वाले थे, आखिर में जदयू से लड़ रहे हैं, वो भी तकरीबन ढाई हजार वोटों से आगे। इसके अलावा गोरखपुर से प्रत्याशी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी आठ हजार मतों से आगे चल रहे हैं। इसके अलावा पार्टी बदल करके समाजवादी पार्टी में आए कटहरी के कद्दावर बसपा नेता लालजी वर्मा, जो फिलहाल सपा में हैं, वो वहां से आगे चल रहे हैं। और अंबेडकर नगर की कमोबेश सीटों पर सपा कुछ जगहों पर आगे चल रही है, अधिकतर पर बसपा आगे चल रही है, भारतीय जनता पार्टी वहां पर पीछे ही चल रही है।
आप क्या सोच रहे हैं उत्तर प्रदेश चुनाव में क्या कुछ हुआ और किस तरीके से एक पक्ष जो है वो केवल प्रोपेगेंडा बनाता रहा, जमीन पर उन लोगों ने काम करने के बजाय सिर्फ स्क्रीनों पर दिखाना चुना और दूसरी तरफ एक पार्टी जिसने स्क्रीन पर भी दिखाया और जमीन पर भी किया और आज उसका नतीजा आप देख रहे हैं। क्या कुछ सोचते हैं उसे जरूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को साझा भी करें। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे, कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश थे। शुक्रिया।